गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल आओ पाएँ सरकारी नौकरी देशी हरियाणा। मैं हूं Babita Dhaniya और फ्रेंड्स इस चैनल पर हमारी HSSC के प्रीवियस ईयर पेपर की एक सीरीज चल रही थी। उस सीरीज के अंदर हम एट पेपर्स कर चुके हैं। अगर आपने पहले के पेपर ना देखे हो तो डिस्क्रिप्शन में सबका लिंक है, जाइए और ज़रूर देखिए। आज हम जो पेपर करने वाले हों एट्थ पेपर का सेकंड पोर्शन है। फर्स्ट पोर्शन के अंदर हम ट्वेंटी तक के जो क्वेश्चन थे, टेन इंग्लिश टेन हिंदी के जो क्वेश्चन थे स्टार्टिंग के इस पेपर के, वो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। आज हम करेंगे ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन से। फिर भी आपकी नॉलेज के लिए एक बार फिर से बता दूं, आज जो हम पेपर करने वाले हैं वो है एडवर्टीजमेंट नंबर ग्यारह दो हज़ार उन्नीस, कैटेगरी नंबर तेरह, lower divisional clerk, field cadre का एग्जाम था। दक्षिण हरियाणा उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम के अंडर ये पोस्ट थी। और फ्रेंड्स ये आफ्टरनून सेशन के अंदर उनतीस फरवरी 2020 को लिया गया था। स्टार्टिंग के ट्वेंटी क्वेश्चन हम ऑलरेडी फर्स्ट पार्ट के अंदर कर चुके हैं। आज हमारा इस वीडियो का सेकंड पोर्शन है, तो आइए करते हैं आज के important question. Question number twenty first है हमारा, लोथल एक प्राचीन सभ्यता स्थल किस नदी के किनारे स्थित है? दोस्तों बहुत बार सुना होगा आपने, लोथल जो प्राचीन सभ्यता स्थल है हमारा, वो कौन सी नदी के किनारे स्थित है? सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि लोथल था कहाँ पे। लोथल जो था सिंध प्रांत के अंदर स्थित हड़प्पा के शहरी व सौराष्ट्र प्रायद्वीप के बीच बहने वाली साबरमती नदी के साथ एक धारा से जुड़ा हुआ शहर था। फिर से बताती हूँ, सिंध के अंदर स्थित हड़प्पा का जो शहरी व सौराष्ट्र प्रायद्वीप के बीच जो बहने वाली साबरमती नदी थी, उसकी एक धारा से जुड़ा हुआ ये शहर था। और ये उस वक्त का बहुत ही बड़ा फेमस व्यापार मार्ग होता था। और वर्तमान के अंदर जो लोथल सभ्यता स्थल है वो भोगव नदी, ऑप्शन जो डी दिया है आपको, ऑप्शन पहला था यमुना नदी, ऑप्शन बी है आपका सरस्वती नदी, ऑप्शन सी घग्गर नदी और ऑप्शन डी है भोगव नदी। यमुना, घग्गर, सरस्वती तो हरियाणा वालों को सभी को पता है, ये तीनों नदियां हरियाणा में बहती हैं। लेकिन जो भोगव नदी है, जिसको भगवा नदी या भगवान नदी भी बोला जाता है, और ये नदी वर्तमान राजस्थान में स्थित है, उसी के किनारे स्थित है लोथल नगर, जो एक प्राचीन सभ्यता स्थल है। लोथल जो एक प्राचीन सभ्यता स्थल है वो कौन सी नदी के किनारे स्थित है? वो है भोगव नदी, या फिर आपको ऑप्शन में भगवान नदी दिया भी हो सकता है, या फिर इसको भगवान नदी भी बोला जाता है, जो वर्तमान में राजस्थान में स्थित है वो नगर है लोथल, जो भोगव नदी के किनारे स्थित है।
उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए लोथल प्राचीन काल में कहाँ होता था, कौन सी नदी वहाँ पर बहती थी। प्राचीन काल के अंदर सिंध जो वर्तमान पाकिस्तान के अंदर है, हड़प्पा के जो शहरी और सौराष्ट्र प्रायद्वीप के बीच बहने वाली वहाँ साबरमती नदी होती थी, उसकी एक पतली धारा से जुड़ा हुआ था और वो पतली धारा उस वक्त लोथल नगर के लिए एक वरदान से कम नहीं थी। वो एक बहुत ही फेमस व्यापार मार्ग होता था। और वर्तमान के अंदर लोथल जो है वो भोगव नदी या भगवा नदी या भगवान नदी के किनारे स्थित है, जो राजस्थान में बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका, मंजरबाद किला एक आठ पॉइंट आकार के आपका किला है, वो खाली स्थान के द्वारा बनवाया गया है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए मंजरबाद का किला है कहाँ पर। तो फ्रेंड्स मंजरबाद का जो किला है वो कर्नाटक के हसन जिले में है। कहाँ पर है? कर्नाटक का जिला है हसन, है आधा स फिर से स और न, कर्नाटक के हसन जिले में स्थित है। हसन जो जिला है वो कर्नाटक के मंजरबाद जो जिला है, सॉरी फ्रेंड्स, मंजरबाद का किला एक आठ पॉइंट आकार का किला है, कर्नाटक के हसन जिले में स्थित है। और इसको किसने बनवाया था? वो बनवाया था, ऑप्शन देखिए, Quli Qutub Shah, option B Tipu Sultan, option C Hyder Ali और ऑप्शन डी सलारगंज। जो सलारजंग है वो सभी को पता होगा, पानीपत में स्थित है। मंजरबाद का जो किला है वो किससे जुड़ा हुआ है? वो टीपू सुल्तान के साथ जुड़ा हुआ है। टीपू सुल्तान को मैसूर का शेर भी कहा जाता था, जो सत्रह सौ पिचासी से लेकर सत्रह सौ बानवे तक जिन्होंने शासन किया था। और फ्रेंड्स उन्होंने ही बनवाया था। किसने बनवाया था? टीपू सुल्तान ने ही ये किला बनवाया था। मंजरबाद का किला था, आठ पॉइंट आकार का किला है और कर्नाटक के हसन जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका, निम्नलिखित में से किसने भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के रूप में कार्यभार संभाला है? हमसे चीफ ऑफ डिफेंस पूछा है, भारत के चीफ ऑफ डिफेंस का कार्यभार किसने संभाला है? ऑप्शन देखिए, general Manoj Mukund Naravane, option B admiral Karambir Singh, option C है जनरल विपिन रावत और ऑप्शन डी है एयर मार्शल अरिजीत सिंह अरोड़ा। सारे नाम आपने बहुत अच्छे से सुने होंगे। तो जो हमारे पहले हैं इंडिया के चीफ ऑफ डिफेंस, पहले ये पोस्ट होती ही नहीं थी, ये तीनों सेनाओं के ऊपर बनाए गए हैं। पहले जो हम इंडिया के चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं वो है जनरल विपिन रावत। कौन है chief of defence staff Bharat के जो पहले हैं वो हैं जनरल विपिन रावत। अब आपको ऑप्शन ए देखिए, ये नाम भी आपने बहुत बार सुना होगा, जनरल मनोज मुकुंद नरवाने। ये कौन है? ये भारत के थल सेना अध्यक्ष हैं। जनरल मनोज मुकुंद नरवाने कौन है? भारत के थल सेना अध्यक्ष। ऑप्शन बी देखिए एडमिरल करमबीर सिंह, ये भारत के नौसेना अध्यक्ष हैं। और ऑप्शन डी है आपके एयर मार्शल अरजीत सिंह अरोड़ा, ये कौन है? ये भारत के वायुसेना के उप प्रमुख हैं। कौन है? वायुसेना के उप प्रमुख हैं। तीनों सेनाओं का जिक्र आया है। देखिए पहले ऑप्शन ए पर जनरल मनोज मुकुंद नरवाने थल सेना के अध्यक्ष, ऑप्शन बी एडमिरल करमबीर सिंह नौसेना अध्यक्ष, ऑप्शन सी हैं जनरल विपिन रावत, वो भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं। और ऑप्शन डी हैं एयर मार्शल अरजीत सिंह अरोड़ा, वो भारत की वायुसेना के उप प्रमुख हैं और जो 30 जून 2021 को रिटायर हो रहे हैं। अभी सिर्फ जून के लगभग आज 20 जून हो चुकी है 2021 की, और 30 जून 2021 तक ही ये अपनी पोस्ट पर रहेंगे, उसके बाद ये रिटायर हो जाएंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, भारत में बिजली उत्पादन के लिए कौन उत्तरदायी है? पावर प्रोडक्शन के लिए इंडिया में कौन रिस्पॉन्सिबल है? ऑप्शन आपको दिए हैं। ऑप्शन ए है national hydro electric power corporation, option B power grid corporation of India, option C Adani power limited और ऑप्शन डी है नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन। तो फ्रेंड्स 2020 के अंदर ये एग्जाम हुआ था, उस वक्त तक तो देखिए जो ऑप्शन ए है आपका national hydro electric power corporation, वही भारत में बिजली उत्पादन के लिए उत्तरदायी है। वर्तमान में तो बहुत सारी जो गवर्नमेंट अपनी कंपनियां थी उनका प्राइवेटाइजेशन हो चुका है, अब तो उनकी लिस्ट बनानी भी मुश्किल हो गई है। हो सकता है सब कुछ अडानी के अंडर आ जाए या रिलायंस के अंडर आ जाए, तो हम कुछ नहीं कह सकते। लेकिन उस वक्त का जो, जो ये क्वेश्चन था बिजली उत्पादन के लिए भारत में कौन रिस्पॉन्सिबल है, वो है option A national hydro electric power corporation. कौन सा है? एक बार अपने आप से अपने मन में रिपीट करके देखा करो। भारत में बिजली उत्पादन के लिए कौन उत्तरदायी है, वो है national hydro electric power corporation. Next question है हमारा, इनमें से कौन भारत सरकार के स्वामित्व वाला सार्वजनिक क्षेत्र का उद्यम नहीं है? फ्रेंड्स जो एग्जाम की तैयारी कर रहा है, कम से कम जो बच्चा ने टेंथ प्लस टू की होगी, ग्रेजुएशन की होगी, उनको इतना तो पता होता है कि जो हमारी कंपनियां होती हैं वो दो तरह से होती है, एक होता है पब्लिक सेक्टर और दूसरा होता है प्राइवेट सेक्टर। पब्लिक सेक्टर को आप गवर्नमेंट सेक्टर भी बोल सकते हैं क्योंकि उसके अंदर 51% कम से कम चाहिए, अबव 49% जो पोर्शन होता है वो गवर्नमेंट का होता है। लेकिन वर्तमान के अंदर सब कुछ सिनेरियो चेंज हो चुका है। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग 2020 तक यहाँ पर आपको ऑप्शन दिए हैं कि सार्वजनिक क्षेत्र का उद्यम कौन सा नहीं है, पब्लिक सेक्टर की कौन सी कंपनी नहीं है। गेल, हेल, और हिंदुस्तान यूनिलीवर। तो फ्रेंड्स इनके अंदर से हिंदुस्तान यूनिलीवर उस वक्त तक प्राइवेट कंपनी होती थी और वर्तमान में मुझे लगता है ये सारी की सारी प्राइवेट हो चुकी हैं, क्योंकि गेल भी बिक चुका है, बीपीसीएल भी बिक चुकी है, हेल भी बिक चुका है। आप अपना डाटा चेक कर लेना, अगर वर्तमान में तो शायद सरकार कोई ऐसा क्वेश्चन देगी ही नहीं, अगर आ भी गया हो तो चेक कर लेना, क्योंकि बहुत सारी कंपनियों का 2020 और 21 के अंदर कोरोना जब चल रहा था, लोग कोरोना से लड़ रहे थे, तो भारत सरकार सिर्फ और सिर्फ कंपनियों का प्राइवेटाइजेशन कर रही थी। मोस्ट ऑफ अडानी या फिर रिलायंस सेक्टर के पास गई हैं। गेल, हेल, बीपीसीएल, ये हिंदुस्तान यूनिलीवर, अब सब कुछ बराबर है, लेकिन 2020 के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए उस तक गेल, हेल, बीपीसीएल गवर्नमेंट सेक्टर की कंपनियां थी और हिंदुस्तान यूनिलीवर जो है वो प्राइवेट सेक्टर की कंपनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इनमें से किसको कोयले की बेहतर गुणवत्ता के लिए जाना जाता है? हमसे कोयले की बेस्ट क्वालिटी पूछी है, सुपीरियर क्वालिटी पूछी है। ऑप्शन हमें दिए हैं बिटुमिन्स, धातुकर्म, एंथ्रेसाइट और लिग्नाइट। तो फ्रेंड्स कोयले की गुणवत्ता से पहले आपको कोयले के टाइप पता होने चाहिए। कोयला एक पिट कोयला होता है, एक बिटुमिन्स होता है, एक लिग्नाइट होता है और एक एंथ्रेसाइट होता है। उसके अंदर से जो पिट कोयला होता है वो बिल्कुल कच्चा कोयला जिसको बोला जाता है, सबसे लो क्वालिटी का कोयला होता है, जिसके अंदर लगभग 22% तक ही कार्बन पाया जाता है, वो सबसे लोवेस्ट क्वालिटी का कोयला होता है। उसके बाद दूसरे नंबर पर आता है लिग्नाइट कोयला, जो ऑप्शन बी डी पर दिया है हमें। यहाँ पर जो 28 से 30% तक कोयला पाया जाता है, सॉरी कार्बन पाया जाता है। पिट कोयले के अंदर 22% जो सबसे लो लोवेस्ट क्वालिटी था वो उसके अंदर मैक्सिमम उतना ही पाया जाता है जो सबसे लोवेस्ट क्वालिटी माना जाता है। दूसरे नंबर पर लिग्नाइट कोयला है जिसके अंदर 28 से 30% तक कार्बन पाया जाता है। और तीसरे नंबर पर आता है जो हमें ऑप्शन ए दिया है बिटुमिन्स कोयला, उसके अंदर 87 से 86% तक कार्बन पाया जाता है। और बिटुमिन्स कोयला तब बनता है जब लिग्नाइट के ऊपर उच्च दाब पड़ता है। 77 से 86 तक वहाँ पर कार्बन पाया जाता है। और बिटुमिन्स कोयला लिग्नाइट कोयले का ही जो आगे बढ़ा हुआ उसको शुद्ध रूप बोल सकते हो, क्योंकि वहाँ पर 28 से 30% कार्बन था। जब लिग्नाइट कोयले पर अब धरती का उच्च ताप बढ़ता है, जब तापमान और इंक्रीज होता है, दाब बढ़ जाता है, तो वो बनता है बिटुमिन्स कोयला, जहाँ 77 से 86% तक कोयला पाया, कार्बन पाया जाता है। और इस कोयले को काला कोयला भी बोला जाता है। जैसे पिट कोयला को कच्चा कोयला बोलते हैं हम, ऐसे ही बिटुमिन्स जो कोयला होता है उसको हम काला कोयला भी बोलते हैं और ये अत्यधिक मुलायम होता है।
कौन सा होता है? बहुत ज़्यादा मुलायम होता है। और जो सबसे सुपीरियर क्वालिटी होती है वो होता है ऑप्शन सी एंथ्रेसाइट, जहाँ पर कार्बन की मात्रा 94 से लेकर 98% तक पाई जाती है। एंथ्रेसाइट सबसे सुपीरियर क्वालिटी, इनकी क्वालिटी कार्बन की जो इनके अंदर मात्रा होती है उसके आधार पर डिसाइड की जाती है। एंथ्रेसाइट जो कोयला है उसके अंदर कार्बन की मात्रा चौरानवे से अठानवे परसेंट तक पाई जाती है और ये कोयले का सबसे सुपीरियर रूप होता है। सबसे लोवेस्ट रूप होता है पिट कोयला, जिसके अंदर 22% तक ही कार्बन पाया जाता है। उससे थोड़ा सा ऊपर आता है लिग्नाइट कोयला, जो 28 से 30% तक वहाँ पर कार्बन पाया जाता है। और जो उससे ऊपर है एंथ्रेसाइट से नीचे पूछा जाए, दूसरे नंबर का कोयला पूछा जाए तो वो होगा बिटुमिन्स कोयला, जहां पर सतासी से छियासी परसेंट तक कार्बन पाया जाता है। और सॉरी फ्रेंड्स, बिटुमिन्स के अंदर मैं शायद सतासी बोल गई, वहाँ होता है 77 से 86 तक। कितना होता है बिटुमिन्स कोयला, जो दूसरे नंबर का कोयला है, 77 से 86% तक। एक बार फिर से देखिए, सबसे ऊपर एंथ्रेसाइट कोयला जहाँ कार्बन की मात्रा है चौरानवे से अठानवे परसेंट, दूसरे नंबर पर बिटुमिन्स कोयला जिसको काला कोयला बोलते हैं, बहुत ज़्यादा मुलायम होता है, वहाँ 77 से 86% तक कार्बन होता है। तीसरे नंबर पर लिग्नाइट कोयला होता है जहाँ पर 28 से 30% ही कार्बन पाया जाता है। और सबसे लास्ट जो चौथे नंबर पर आप बोलते हो उसको पिट कोयला या कच्चा कोयला भी बोला जाता है, जिसके अंदर मैक्सिमम 22% तक ही कार्बन पाया जाता है। और एक क्वेश्चन और आता है फ्रेंड्स, कोयले से ही रिलेटेड, कार्बन से ही रिलेटेड, हीरा भी पूछा जाता है किसका अपर रूप होता है, तो फ्रेंड्स हीरा भी जो होता है कार्बन का ही अपर रूप होता है, या फिर जिसको शुद्ध कोयला, सफ़ेद कोयला जिसको बोला जाता है वो हीरा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हमारे पास क्वेश्चन नंबर 27 जो आया है, पॉलिटिकल साइंस से क्वेश्चन दिया है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद एक आधिकारिक भाषा के रूप में हिंदी के उपयोग को दर्शाता है। देखिए फ्रेंड्स, HSSC कितना डिटेल से पूछने लग गए। जो आपसे अनुच्छेद पूछा है जो हिंदी को हमारी जो राजकीय भाषा है वो दर्शाता है, गवर्नमेंट ऑफिशियल जो लैंग्वेज है इंडिया की वो हिंदी है, और वो भारत का अनुच्छेद का कौन सा, जो संविधान का कौन सा अनुच्छेद है वो दर्शाता है। ऑप्शन दिए हैं आपको अनुच्छेद 343, अनुच्छेद 356, अनुच्छेद 80 और अनुच्छेद 368। तो फ्रेंड्स जो हिंदी को हमारी गवर्नमेंट ऑफिशियल के रूप में दर्शाता है वो है आपका अनुच्छेद 343। कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद 343 भारत की आधिकारिक भाषा के रूप में हिंदी के उपयोग को दर्शाता है। कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद 343। जो अदर ऑप्शन है उनका भी आपको जरूर पता होना चाहिए, क्योंकि अब आपसे हिंदी का आधिकारिक भाषा पूछा है तो आपसे दूसरे अनुच्छेद भी बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं। अनुच्छेद जो 356 है वो बताता है कई बार जब राष्ट्र सॉरी किसी स्टेट की जब गवर्नमेंट वहाँ का जो शासन है वो फेल हो जाता है, विधानसभा भंग हो जाती है, उस दौरान जब तक इलेक्शन नहीं हो जाते वहाँ पर जब राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है वो कौन सा अनुच्छेद है? अनुच्छेद तीन सौ छप्पन। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन किससे संबंधित है? राष्ट्रपति शासन लगाने से संबंधित। अर्थात जब वहाँ पर मुख्यमंत्री का जो शासन होता है वो खत्म हो जाता है तो वहाँ पर जो आधिकारिक जो सरकार होगी वो राष्ट्रपति की होगी, जिसे राज्यपाल संभालता है। तो अनुच्छेद तीन सौ छप्पन किससे संबंधित? राष्ट्रपति शासन से संबंधित है। ऑप्शन सी है आपके पास अनुच्छेद अस्सी। अनुच्छेद 80 फ्रेंड्स जो होता है वो राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या से रिलेटेड होता है। अनुच्छेद 80 हमें क्या बताता है कि जो भारत के अंदर दो सदन है, एक राज्यसभा है, एक लोकसभा है। जो भारत का उच्च सदन है राज्यसभा, उसके अंदर जो सदस्यों की संख्या है वो अधिकतम कितनी हो सकती है। तो आपको ये भी पता होना चाहिए राज्यसभा के अंदर भारत में अधिकतम जो संख्या है सदस्यों की वो दो सौ पचास ही हो सकती है, जिसके अंदर दो सौ अड़तीस जो हैं वो विभिन्न राज्यों का जो केंद्र शासित प्रदेश हैं उनका प्रतिनिधित्व करते हैं और बारह जो सदस्य होते हैं वो राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। टोटल कितने हो गए? दो सौ पचास। दो सौ अड़तीस सदस्य राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की तरफ से भेजे जाते हैं। बारह सदस्य जो होते हैं वो राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। राज्यसभा से रिलेटेड एक और भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि राज्यसभा को कब भंग किया जा सकता है। तो राज्यसभा को फ्रेंड्स आज तक या कभी भी भंग नहीं किया जा सकता। राज्यसभा को स्थायी सदन भी बोला जाता है क्योंकि इसके हर जो एक तिहाई सदस्य होते हैं वो हर तीसरे तीसरे साल रिटायर हो जाते हैं, सॉरी हर साल रिटायर होते हैं और उनकी जगह पर अलग अलग जो सदस्य हैं उनको मनोनीत कर दिया जाता है। तो पूर्णतः राज्यसभा को कभी भी भंग नहीं किया जा सकता। ये भारत का स्थायी सदन है। और लास्ट आपका ऑप्शन है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, वो है भारत के अंदर संविधान संशोधन से रिलेटेड। जो वर्तमान की सरकार है जिसका सबसे ज़्यादा उपयोग कर रही है कि सरकार को किसी से किसी भी फील्ड के अंदर कोई कानून बनाना है नया, जैसे अभी वर्तमान के अंदर कृषि कानून जो आए हैं वो इसी अनुच्छेद के अकॉर्डिंग सरकार ने पास किए हैं। तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ सरकार को संविधान संशोधन की पावर देता है। अगेन रिपीटिंग, अनुच्छेद तीन सौ तीन सौ तैंतालीस है वो हिंदी को आधिकारिक भाषा के रूप में दर्शाता है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन राष्ट्रपति शासन की डिटेल देता है और अनुच्छेद तीन सौ सॉरी अनुच्छेद अस्सी है वो राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या को बताता है और अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ क्या है वो संविधान संशोधन को दर्शाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 28 जो है, निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति केवल पैंसठ वर्ष की आयु तक ही की जाती है? ऑप्शन दिए हैं उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश और राज्यपाल। तो कुछ क्वेश्चन तो एग्जाम के अंदर इतने आसान आ जाते हैं कि हर बच्चे का वो लगभग ठीक ही हुआ होगा, क्योंकि सभी को पता है राजनीति के अंदर कोई भी आयु सीमा नहीं रखी गई है, चाहे वो नब्बे साल के हो गए हों या सौ साल के भी क्यों ना हो जाएं, उनकी रिटायरमेंट की कोई एज नहीं है। यहाँ पर इंडिया के अंदर राजनीति की मिनिमम एज रखी गई है कि लोकसभा के लिए कितनी है, राज्यसभा के लिए कितनी है। लोकसभा के लिए मिनिमम एज है थर्टी फाइव ईयर्स, राज्यसभा सॉरी लोकसभा के लिए ट्वेंटी फाइव ईयर्स और राज्यसभा के लिए है थर्टी फाइव ईयर्स। लेकिन मैक्सिमम एज है जो उनकी रिटायरमेंट एज है वो बिल्कुल भी नहीं रखी गई है। तो भारत के अंदर जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश हैं, ऑप्शन सी है, उनकी नियुक्ति केवल पैंसठ वर्ष की आयु तक ही की जा सकती है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति पैंसठ वर्ष की आयु तक ही की जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अल बरूनी के अनुसार थानेसर के मंदिर में निर्मित जो देवताओं की मूर्तियां थी वो खाली स्थान से बनी हुई थी। अल बरूनी से रिलेटेड इतने सारे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम के अंदर। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए अल बरूनी कौन थे। तो दोस्तों अल बरूनी जो थे एक फारसी विद्वान थे जो महमूद गजनवी के साथ भारत आए थे। महमूद गजनवी वही था ना जिसको आप भारत के अंदर लुटेरा कहा जाता है, जिसने भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया था, जिसने थानेश्वर के मंदिरों से सारी मूर्तियां भी चोरी कर ली थी। वही था अल बरूनी जो बार बार आक्रमण करता था और भारत का जो सारा सोना चांदी था वो अपने साथ ले जाता था। उसी महमूद गजनवी के साथ आया था अल बरूनी जो एक फारसी विद्वान था। अल बरूनी ने एक अरबी भाषा के अंदर बुक लिखी थी, किताब उल हिंद। और अल बरूनी का आपको पुराना नाम भी पढ़ना चाहिए क्योंकि अभी जो रिसेंटली ग्राम सचिव का एग्जाम हुआ था उसके अंदर जो चीनी यात्री है, चीनी यात्री जो थानेश्वर के अंदर आया था उसका जो चीनी नाम है वो पूछ लिया गया था, जो जैन जुआंग जिसको बोला गया था, क्योंकि चीनी नाम ही दिया गया था, बहुत सारे बच्चों को तो उसका चीनी नाम पता ही नहीं था। और यहाँ पर आपसे अल बरूनी का प्राचीन नाम भी पूछा जा सकता है, जो पूरा नाम है उनका वो था अबू रेहान मोहम्मद बिन अहमद अल। क्या था फिर से बताती हूँ, अबू रेहान मोहम्मद बिन अहमद अल बदरूनी था। अल बरूनी का प्राचीन नाम क्या था? मोहम्मद बिन अहमद अल बदरूनी था। वो हरियाणा से नहीं था, उसका नाम कोई रामफल सुरेश रमेश नहीं था। वहाँ पर ऐसे ही नाम होते थे और अपनी मजबूरी है उनके नामों को याद करना। तो फ्रेंड्स इनके नामों को बहुत ध्यान रखना। HSSC बहुत डिटेल से क्वेश्चन पूछती है। जब वो चीनी यात्री का पुनः असली नाम चीनी नाम पूछ सकती है तो अल बरूनी का भी पूछ सकती है। अल बरूनी ने जो पुस्तक लिखी उसकी भाषा पूछी जाती है, पहले पुस्तक का नाम पता होना चाहिए। किताब उल हिंद उसकी पुस्तक थी और वो अरबी अलबरूनी की जो बुक, बुक थी वो थी किताब उल हिंद। कौन सी बुक थी? बहुत बार पूछी गई है एग्जाम में। अलबरूनी ने जो पुस्तक लिखी वो थी किताब उल हिंद, जो अरबी भाषा के अंदर लिखी गई। फारसी विद्वान था, महमूद गजनवी के साथ भारत आया था और जो किताब उल हिंद में अल-बरूनी ने जो भारत का वर्णन किया उसके अंदर थानेश्वर का वर्णन किया है और उसने बताया है कि जो थानेश्वर के अंदर मंदिर के जो मूर्तियाँ थी वो कौन सी धातु से बनी थी। ऑप्शन ए लोहा, ऑप्शन बी तांबा, ऑप्शन सी पीतल और ऑप्शन डी चांदी। तो अल-बरूनी के अनुसार जो प्राचीन समय में उस वक्त थानेश्वर के मंदिरों में जो मूर्तियाँ होती थी वो पीतल या फिर बहुत जगह कांस्य भी दिया होता है उससे निर्मित थी। किससे? पीतल आए या फिर कांस्य आए उससे निर्मित थी जो थानेश्वर के अंदर मंदिरों के अंदर जो मूर्तियां होती थी। और अगर ये पूछा जाए कि वो मूर्तियां कौन से साइज की होती थी अलबरूनी के अनुसार, तो वो आदमी के साइज की या फिर जिसको आदम कद साइज बोला जाता है उस आदमियों जितनी बड़ी बड़ी वहाँ पर मूर्तियाँ होती थी। पीतल या फिर कांस्य तांबे कांस्य से बनी होती थी। अलबरूनी ने जो पुस्तक लिखी उसका नाम था किताब उल हिंद, अरबी भाषा में लिखी गई थी, फारसी विद्वान था और महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। सारे के सारे कंसेप्ट ध्यान रखना, एक क्वेश्चन से आप 10-15 क्वेश्चन बनाना सीखोगे तभी सिलेक्शन होगा। सारे के सारे कंसेप्ट आपको बहुत अच्छे से याद होने चाहिए। ये तो सभी को पता है कि वहाँ पर मंदिर के अंदर जो मूर्तियाँ थी, क्योंकि एग्जाम के अंदर आ गया तो दोबारा हो सकता है सेम चीज़ ना पूछी जाए, लेकिन अलबरूनी से रिलेटेड क्वेश्चन जरूर आता है, किसी न किसी एग्जाम में तो आना ही आना होता है, तो उससे अदर रिलेटेड कंसेप्ट भी हमेशा ध्यान रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा तीस नंबर जो क्वेश्चन आ गया, इंदिरा गांधी विश्वविद्यालय हरियाणा में खाली स्थान पर स्थित है। हरियाणा की सेंट्रल यूनिवर्सिटी पूछी है, जो इंदिरा गांधी विश्वविद्यालय है वो कहाँ पर है? ऑप्शन दिए हैं हिसार, पलवल, करनाल और रेवाड़ी। तो फ्रेंड्स जो इंदिरा गांधी विश्वविद्यालय है जो मीरपुर रेवाड़ी में स्थित है, मीरपुर रेवाड़ी के अंदर स्थित है इंदिरा गांधी विश्वविद्यालय, जिसको हरियाणा की सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी बोला जाता है। कहाँ पर है? रेवाड़ी के मीरपुर गांव में स्थित है इंदिरा गांधी विश्वविद्यालय है, जो हरियाणा की सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी है। इसके साथ साथ आपको हिसार के यूनिवर्सिटीज़ का भी पता होना चाहिए। हिसार के अंदर कौन कौन सी यूनिवर्सिटी हैं? एक तो है Guru Jambheshwar university, Haryana agriculture university जो एशिया की सबसे नंबर वन एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, और तीसरे है आपकी लाला लाजपत राय यूनिवर्सिटी।
और एक ऑप्शन आपको दिया है पलवल, पलवल के अंदर भी यूनिवर्सिटी है, पलवल में है विश्वकर्मा कौशल विकास विश्वविद्यालय जो पलवल के दुधौला गांव में स्थित है, जिसका पहले नाम सिर्फ कौशल विकास विश्वविद्यालय था, अभी नाम बदला गया है रिसेंटली ही इसका, और रिसेंट में इसका नाम बदलकर विश्वकर्मा कौशल विकास विश्वविद्यालय बना दिया गया, जो पलवल के दुधौला गांव में स्थित है। करनाल के अंदर बागवानी विश्वविद्यालय है, जो एच ए यू जो यूनिवर्सिटी है स्टार्टिंग के अंदर करनाल में स्थापित की गई थी, लेकिन बाद में इसको हिसार स्थानांतरित कर दिया गया। और करनाल का जो एक सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है वो आता है भारत का जो राष्ट्रीय दुग्ध संस्थान है, नेशनल डेयरी है, जो उन्नीस सौ पचपन के अंदर बनाई गई थी, वो कहाँ स्थापित है? वो करनाल में है। और लास्ट जो आपके पास है रेवाड़ी ऑप्शन, जो वर्तमान में हमारा क्वेश्चन ही है, रेवाड़ी में क्या है? इंदिरा गांधी विश्वविद्यालय या फिर भारत की जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। जितने भी ऑप्शन आए उससे रिलेटेड आपको सारे कंसेप्ट पता होने चाहिए, तभी फाइनल सिलेक्शन होगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राजा अजीत सिंह कौन सी रियासत के शासक थे? देखिए क्वेश्चन पूछना राजा अजीत सिंह से ही है, पूछना ऑप्शन वही है, लेकिन उसको उल्टा या पुल्टा जैसे भी घुमा दिया जाए, HSSC का राजा अजीत सिंह के बगैर काम नहीं चलता है। तो बहुत बार हमसे पूछा जाता है लाडवा रियासत के शासक कौन थे, तो वो कौन थे? राजा अजीत सिंह। अब हमसे पूछ लिया गया राजा अजीत सिंह कौन सी रियासत के शासक थे, तो फ्रेंड्स वो थे लाडवा रियासत के शासक। HSSC में पता नहीं कितनी बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ऑप्शन आपको दिए हैं, लड़वा लिखा गया है, लेकिन फिर भी आपको यहाँ पर लाडवा के साथ ही जाना होगा, क्योंकि राजा अजीत सिंह लाडवा रियासत के शासक थे। Option B Bhiwani, option C Kaithal और ऑप्शन डी बनावली। लेकिन जो राजा अजीत सिंह थे वो थे ऑप्शन ए, गलती से शायद लड़वा लिखा गया है, लेकिन ये वो लाडवा रियासत के शासक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 16 जनवरी 2019 को हरियाणा के मुख्यमंत्री ने छात्रों के लिए खालिस्तान पुरस्कार की घोषणा की थी। सबसे पहले तो आप डेट ध्यान रखा करो, क्योंकि अब एग्जाम के अंदर डेट बहुत ज़्यादा पूछी गई है। यहाँ पर यह पूछा है कि कौन सी पुरस्कार की घोषणा की थी। आपसे ये भी दे सकते हैं कि उस पुरस्कार का नाम देखकर उसकी घोषणा हरियाणा के मुख्यमंत्री ने कब की थी। तो फ्रेंड्स 16 जनवरी 2019 को हरियाणा के मुख्यमंत्री ने छात्रों के लिए जो पुरस्कार की घोषणा की थी, ऑप्शन है ए है सर्वेक्षण ग्रामीण, ऑप्शन बी स्वच्छ शक्ति, ऑप्शन सी शौर्य पुरस्कार और ऑप्शन डी है शिक्षा सेतु। तो जिस बच्चे ने तुक्का मारना है वो 100% शिक्षा सेतु के साथ गया होगा, लेकिन जो 16 जनवरी 2019 को हरियाणा के मुख्यमंत्री ने छात्रों के लिए जिस पुरस्कार की घोषणा की थी वो है शौर्य पुरस्कार। और यही क्वेश्चन मैंने एक और पेपर के अंदर भी करवाया है, वहाँ पर शौर्य पुरस्कार देकर पूछा है कि ये किसके लिए है, उल्टा घुमाया गया है क्वेश्चन। वहाँ पर तीन ऑप्शन आर्मी से रिलेटेड थे, सिर्फ एक ऑप्शन था छात्रों के लिए। तो दोस्तों ये शौर्य पुरस्कार आर्मी से रिलेटेड ना होकर स्टूडेंट्स के लिए था और ये 16 जनवरी 2019 को हरियाणा के मुख्यमंत्री ने घोषणा की थी पुरस्कार की, और किसके लिए? छात्रों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आपका, खालिस्तान ने 18वें एशियाई खेलों में 2018 के अंदर जो हुए जकार्ता इंडोनेशिया में हुए थे 810 मीटर में स्वर्ण पदक जीता है। कहाँ पर हुए सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए, 18वें एशियाई खेल जकार्ता इंडोनेशिया के अंदर हुए 2018 में हुए थे और 810 मीटर में स्वर्ण पदक किसने जीता था? ऑप्शन ए है Neeraj Chopra, option B Manjeet Singh, option C Bajrang Punia और ऑप्शन डी है लक्ष्य सेन। तो फ्रेंड्स जो ऑप्शन बी मंजीत सिंह हैं, इन्होंने छप्पन साल के बाद ये रिकॉर्ड टूटा था और 800 मीटर रेस के अंदर इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। यहाँ पर 810 दिया गया है, जो अबो 800 की जो थी वहाँ पर छप्पन साल के बाद इंडिया की साइड से कोई रिकॉर्ड टूटा था। मंजीत सिंह ने रेस के अंदर स्वर्ण पदक जीता था अठारहवें एशियाई खेलों में जो 2018 में हुए थे। किसने जीता? मंजीत सिंह ने गोल्ड मेडल जीता और छप्पन साल के बाद रिकॉर्ड टूटा था। बहुत ध्यान रखना। ऑप्शन ए है नीरज चोपड़ा, वो कौन से खेल से रिलेटेड है? नीरज चोपड़ा भाला फेंक खेल से संबंधित हैं। ऑप्शन सी जो बजरंग पुनिया है, जिन्हें अभी राजीव गांधी पुरस्कार भी मिला है, वो कुश्ती से संबंधित हैं। और जो लक्ष्य श्योराण है ऑप्शन डी, उनका खेल है शूटिंग, गन वाला शूट कर देते हैं लक्ष्य श्योराण। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौंतीस नंबर जो क्वेश्चन है, हरियाणा के किस, सॉरी, हरियाणा के किस भारतीय खेल निशानेबाज ने ग्रीष्मकालीन युवा ओलंपिक 2018 में स्वर्ण पदक जीता है? तो फ्रेंड किसने जीता? ग्रीष्मकालीन युवा ओलंपिक 2018 के अंदर जो खेल हुए, भारतीय खेल निशानेबाजी में पूछा है स्पेशल और गोल्ड मेडल पूछा है। ऑप्शन दिए हैं Sanjeev Rajput, option B Abhishek Verma, option C Anish Bhanwala और ऑप्शन डी है मनु भाकर। हरियाणा के हर बच्चे को पता होगा किसने जीता था निशानेबाजी के अंदर ग्रीष्मकालीन युवा ओलंपिक 2018 जो हुए, अभी पहले वाला भी 2018 का ही गेम था, क्वेश्चन आया था, खेलों से बहुत क्वेश्चन आ रहे हैं। वो किसने जीता? वो जीता था ऑप्शन डी मनु भाकर ने। मनु भाकर ने ग्रीष्मकालीन युवा ओलंपिक 2018 के अंदर गोल्ड मेडल जीता है। मनु भाकर का खेल कौन सा है? निशानेबाजी से संबंधित है। 2018 के अंदर युवा ओलंपिक जो हुआ उसके अंदर गोल्ड मेडल जीता। और फ्रेंड्स, मनु भाकर से रिलेटेड ये भी पूछा जाता है कि ये हरियाणा की सबसे कम उम्र की खिलाड़ी थी जो गोल्ड मेडल लेकर आई, क्योंकि जब इन्होंने गोल्ड मेडल जीता तब इनकी एज महज मेडल तो इन्होंने 16 साल में ही जीत लिया था। जब 2018 के अंदर इन्होंने मेडल जीता तब ये 18 साल की भी नहीं हुई थी। इनका जन्म हुआ 18 फरवरी 2002 को, क्योंकि सबसे कम उम्र की है इसलिए डेट ऑफ बर्थ जब आपसे साक्षी मलिक की पूछी जा सकती है तो मनु भाकर की भी पूछी जा सकती है। मनु भाकर का जन्म 18 फरवरी 2002 को झज्जर के गोरैया गांव में हुआ था। 2018 में तो फ्रेंड्स इन्होंने मेडल ही जीत लिया, तो कितने साल की हुई? सिर्फ 16 साल की हुई थी। 2002 में जन्म हुआ, 2018 के अंदर इंडिया के लिए गोल्ड मेडल आ गया। सबसे कम उम्र में जिस खिलाड़ी ने हरियाणा के लिए गोल्ड मेडल लिया वो है मनु भाकर, निशानेबाजी में लिया। तो इनकी डेट ऑफ बर्थ है 18 फरवरी 2002। कौन से ज़िले से रिलेटेड है? झज्जर के गोरैया गांव से रिलेटेड है। बहुत ध्यान रखना इनका डेट ऑफ बर्थ पहले एक एग्जाम में सुना था कि शायद आया है, मैंने देखा तो नहीं। मनु भाकर की जो डेट ऑफ बर्थ है वो है 18 फरवरी 2002। सबसे कम उम्र में गोल्ड मेडल लिया, इसी वजह से इनकी डेट ऑफ बर्थ है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है। और झज्जर के गोरैया गांव में जन्म हुआ है और निशानेबाजी से इनका संबंध है। 2018 के जो ग्रीष्मकालीन, ये भी ध्यान रखना, एक शीतकालीन होते हैं, ग्रीष्मकालीन, इन्होंने ग्रीष्मकालीन में जीता युवा ओलंपिक 2018 था और गोल्ड मेडल जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हमारा क्वेश्चन नंबर 35 है, राज्य के उत्कृष्ट खिलाड़ियों के लिए हरियाणा सरकार के सर्वोच्च पुरस्कार का नाम बताइए। जो सबसे बेस्ट अपना देने वाले हैं खिलाड़ी, जो बेस्ट प्रदर्शन करते हैं, उन खिलाड़ियों के लिए हरियाणा सरकार का जो सबसे टॉप पुरस्कार होता है, सर्वोच्च पुरस्कार होता है, उसका नाम बताइए। ऑप्शन ए एकलव्य पुरस्कार, ऑप्शन बी गुरु वशिष्ठ पुरस्कार, ऑप्शन सी है भीम अवार्ड और ऑप्शन डी है विक्रमादित्य पुरस्कार। देखिए फ्रेंड्स, हरियाणा में पुरस्कार तो सारे ही दिए जाते हैं, ज़्यादा डिटेल तो आपको तब बताई जाएगी कौन सी फील्ड में कौन सा पुरस्कार है जब इनके ऊपर स्पेशल वीडियो बनाएंगे। अभी जो हरियाणा का सर्वोच्च पुरस्कार है खिलाड़ियों के लिए वो है भीम अवार्ड और राज्य स्तर पर है भीम अवार्ड हरियाणा का। भारत का जो सर्वोच्च पुरस्कार पूछा जाए तो वो होता है राजीव गांधी पुरस्कार और हरियाणा का सबसे सर्वोच्च पुरस्कार आपसे पूछा जाए वो है भीम अवार्ड। कौन सा है? भीम अवार्ड। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, ऐसे तो वीडियो बहुत लॉन्ग हो जाएगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में इसके नेक्स्ट पोर्शन के साथ। हमने 35 क्वेश्चन तक कंप्लीट कर लिए हैं, इसका थर्ड पोर्शन भी देखना बिल्कुल मत भूलिए। आज के लिए इतना ही, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो like, share and subscribe our channel. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पोर्शन के साथ।